नमस्कार, Lead India News में आपका स्वागत है। मैं हूं डॉक्टर तरुणा एस गौड़। पूर्वोत्तर राज्यों में जीत के बाद पीएम Modi ने जोरदार भाषण दिया। उस भाषण में पीएम Modi ने उस जुमले का इस्तेमाल किया जो कांग्रेस नेताओं ने लगाया था। जब पवन खेड़ा को पीएम Modi पर विवादित टिप्पणी करने पर गिरफ्तार किया गया था, तब कांग्रेस के कुछ नेताओं ने एक नारा दिया था, कहा था Modi तेरी कब्र खुदेगी। पीएम Modi ने इसी जुमले को इस्तेमाल किया और जब उन्होंने शिलोंग में रैली की तो वहां पर भी इसी का प्रयोग करते हुए कहा था, वो कहते हैं Modi तेरी कब्र खुदेगी, जनता कहती है Modi तेरा कमल खिलेगा। और उसके बाद जब जीत गए, इसके बाद पीएम Modi ने अपने कार्यकर्ताओं को संबोधित करते हुए फिर इसी बात पर बल दिया और कहा कि वो कहते थे मर जा Modi और जनता कहती है मत जा Modi, तो Modi को अब कोई रोकने वाला नहीं है। इसके अलावा उन्होंने अपने कार्यकर्ताओं का भी खूब हौसला बढ़ाया और कहा कि ये जो जीत है वो त्रिवेणी है, इस त्रिवेणी को समझना होगा। ये त्रिवेणी है भारतीय जनता पार्टी के काम करने की शैली, जो सरकारें हैं जिस शैली में काम करती हैं वो। दूसरी त्रिवेणी है जो भारतीय जनता पार्टी की कामकाज की संस्कृति है वो। और तीसरी उन्होंने ये त्रिवेणी का जो पार्ट बताया वो है भाजपा कार्यकर्ताओं का समर्पण, जो काम के प्रति समर्पण है। इन तीनों चीजों को मिलाकर ये जीत सुनिश्चित हुई। इन तीनों चीजों को मिलाकर ये त्रिवेणी बनी और इसी ने भाजपा की जीत को सुनिश्चित किया। इसके अलावा पीएम Modi ने ये भी कहा कि कांग्रेस ने इन पूर्वोत्तर राज्यों को छोटा कहा और छोटा जानकर उन्होंने जिस तरह से इन राज्यों की हमेशा उपेक्षा की, उसका नतीजा वो आज देख रहे हैं और वो पूरी तरह से सिमट चुके हैं। इन राज्यों में उनका नामो निशान नहीं बचा। इसके अलावा एक तरफ पीएम Modi जीत के बाद ये भाषण दे रहे थे, दूसरी तरफ राहुल गांधी जो कि कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी में बोल रहे थे, वहां पर उन्होंने एक विवादित बयान दे दिया। उन्होंने कहा कि भारत में लोकतंत्र सुरक्षित नहीं है, यहाँ पर फोन टेप किए जाते हैं, अल्पसंख्यकों पर हमले किए जाते हैं। हैरानी की बात है, राहुल गांधी को यही बात कहनी थी तो वो विदेशी जमीनों पर जाकर कहने की आवश्यकता क्या है? क्या वो हमारे खुदा हैं? क्या आज भारत उनके द्वारा शासित है? क्या हम उनके दिखाए रास्तों पर चलते हैं? अगर राहुल गांधी को इस तरह के बयान देने हैं तो उसका सही मंच सदन है, जहां पर वो होते हैं और बोलते भी हैं। लेकिन इस तरह की अंतर्राष्ट्रीय मंचों का इस्तेमाल अपने राजनीतिक समस्याओं के लिए करना बिल्कुल भी उचित नहीं है। एक तरफ जहां भारत जी ट्वेंटी जैसी सम्मेलनों का आयोजन कर रहा है, जहां पर पूरी दुनिया के विदेश मंत्री एक छत के नीचे इकट्ठा थे, ये भारत की ताकत का एक नमूना है। अभी जी ट्वेंटी सम्मेलन लगातार चलेगा और उसमें ऐसे बहुत सारे कार्यक्रम और सम्मेलन होंगे। भारत का विश्व में स्थान क्या है वो बताएंगे। ऐसे में इस तरह के राजनीतिक हल्के बयान देना शायद राहुल गांधी की छवि के लिए अच्छा नहीं है, जिसको बनाने के लिए उन्होंने साढ़े तीन हजार किलोमीटर की यात्रा की थी। अभी शायद राहुल गांधी को और चिंतन मनन की आवश्यकता है।
इस वीडियो को लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। हमारे वीडियो सबसे पहले देखने के लिए बेल आइकन प्रेस करना ना भूलें।